हेलो एवरीवन, मेरा नाम प्रणव है और आज मैं आपको सेब के ऊपर थोड़ा जानकारी देना चाहूँगा कि इस समय पे हम किस तरीके से सेबों के टहनों को की कटाई छटाई कर सकते हैं या जैसे हम कहेंगे समर प्रूनिंग कर सकते हैं। समर प्रूनिंग में सबसे ज़रूरी है पिंचिंग, जो आप इस समय पे कर सकते हैं, जिससे विंटर्स में जो टहनियाँ आपको नहीं चाहिए होती है, जिसको आप विंटर में कट डाउन कर देते हैं, अगर आप अभी उनको पिंच कर देते हैं या उनकी टिप को कट कर देते हैं ऐसे कोई क्लिपर की सहायता से, तो उससे विंटर्स में आपको एक तो काम आधा हो जाता है और सेकेंडरी जितना भी न्यूट्रिशन प्लांट जो है इन टिप्स के ऊपर या इन टहनियों के ऊपर स्टोर करता है, ख़ास तौर से कैल्शियम, जिसकी वजह से प्लांट कैल्शियम डेफिशिएंट हो जाता है जब हम इनको ओवर कट करते हैं, तो उसको आप अवॉइड कर सकते हो। क्योंकि अभी हम जिन टहनियों को बढ़ने नहीं देंगे ऑलरेडी, जिनको पहले ही कट कर देंगे, तो उसमें कुछ न्यूट्रिशन स्टोर नहीं होगा और अगर न्यूट्रिशन स्टोर नहीं होगा तो हमारे प्लांट के लॉसेस कम हो जाएंगे। तो मैं आपको थोड़ा सा दिखाना चाहूँगा कि किस तरीके से करते हैं। जैसे अगर ये टहना है, इसमें हमें मेन ग्रोथ अगर इस टिप के ऊपर चाहिए तो हम इस टहनी को यहाँ से टिप से कट कर सकते हैं। आप इससे थोड़ा पीछे से भी कट डाउन कर सकते हैं, आपके ऊपर डिपेंड करता है आप कितना पीछे से इसको कट कर सकते हैं, लेकिन इसको जड़ से हटाने की ज़रूरत नहीं है। और ये टहनी भी अपरूट ग्रोथ में जा रही है और इन फ्यूचर मेरे को इस तरह की टहनी चाहिए नहीं, तो मैं इसको भी हटा सकता हूँ। और इसके अलावा जितनी भी टहनियाँ टिप पे है मैं उनको टिप से कट करूँगा और जो लीव्स ऑलरेडी आ चुकी है उनको रहने दूँगा, जिसकी वजह से उसमें फूड बनाने की क्षमता कम नहीं होगी, सिर्फ मैं इसकी टिप को ख़त्म करूँगा। तो इस तरीके से हम प्लांट्स के ऊपर काफ़ी काफ़ी सारी न्यूट्रिशन को बचा सकते हैं और उसकी जो ग्रोथ है उसको उस डायरेक्शन में लेके जा सकते हैं जो हम विंटर्स में काम करते थे। तो इस इस तरह से आप आ, समर प्रूनिंग में अभी से ही शुरुआत कर सकते हैं। इस तरीके से इस तरह से आप टहनों को हटा सकते हैं। तो इसके लिए आपको एक क्लिपर की ज़रूरत रहेगी और नॉर्मल आप जो भी अपनी कैंचियाँ यूज़ करते हैं, एफ को
या ए आर एस की कैंचियों को भी यूज़ कर सकते हैं।
मैं दिखाना चाहूँगा कि विंटर्स में अगर आपने कभी बेंडिंग की हो, उसमें विंटर्स की बेंडिंग में, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो, इस टहने को मैंने बेंड किया हुआ है, तो ये अभी काफ़ी टाइम से बेंड था और बेंड होने के बाद अब इसने अपनी जो मेरे को पोजीशन चाहिए थी इसकी, जो ये सनलाइट रोक रहा था, उस उससे ये बाहर आ चुका है। तो अब मैं इस थ्रेड को यहाँ से कट डाउन कर दूँगा और इसमें जितने भी अपरूट ग्रोथ है, जो shoots छोड़ रहा है ये, उनकी टिप को कट कर दूँगा। सिमिलरली यहाँ पे भी आप देख सकते हो, इसमें टिप टिप टिप। ऐसा करने से क्या होगा कि पीछे इसमें ग्रोथ नहीं आएगी। यहाँ पे मेरे को सनलाइट चाहिए इस एरिया में और इसकी ग्रोथ मुझे आगे टिप की तरफ़ चाहिए। और अब मैं इसको यहाँ से कट कर दूँगा तो ये अपनी पोजीशन ले लेगा और सेंटर में सनलाइट आ सकती है। सेम इस टहनी के साथ भी आप देख सकते हैं, इसको भी आप कट कर सकते हो। तो ये विंटर्स में सीधे बिल्कुल स्ट्रेट टहने थे और मैंने इनको एक एंगल के ऊपर थ्रेड से बाँध दिया था। आप यहाँ पे भी देख सकते हैं, ये पूरे एरिया में मैंने ये सुपर चीफ में पूरा बेंडिंग किया हुआ है ताकि बीच में सेंटर में सनलाइट आ सके। तो यहाँ से इसको हम हटा सकते हैं ऐसे। अभी ये टहना विंटर्स भी यहाँ पे था और अब ये पूरा बाहर आ चुका है। तो ये आप आजकल ये काम कर सकते हैं। जैसे मैं आपको यहाँ पे गाला में दिखाना चाहूँगा। ये विंटर्स में गाला का स्ट्रेट ऊपर गया हुआ था टहना यहाँ से, और इसको मैंने एक एंगल पे बेंड कर दिया था, मैंने उसको कट डाउन कर दिया ऑलरेडी। और इसमें जो भी अपरूट ग्रोथ आ रही है मैं इसको हटाता जाऊँगा। तो जितने भी आईज इसमें थे सबके ऊपर पत्ता आया था और सबके ऊपर ग्रोथ आई थी, मैंने उसको बैक कर दिया है। और अब नेक्स्ट ईयर मेरे को चांसेस है कि इसमें फ्रूटिंग शुरू हो जाएगी। तो इस तरीके से जल्दी भी हम फ्रूट ले सकते हैं। और मेन लीडर को मैंने यहाँ से कट कर दिया था क्योंकि मैं नहीं चाहता कि मेन लीडर इसका आ, अभी छोटा रहे, तो मेरे को मेन लीडर पे फ्रूट नहीं लेना था, तो इसलिए मैंने इसको टॉप कर दिया और ये अभी अपरूट ग्रोथ पे जाएगा। और इसके आसपास की टहनियों को मैं बढ़ने नहीं दूंगा ताकि पूरा फूड उसी को मिलता रहे और वो सीधा ग्रोथ के ऊपर जाए। तो ये आप गाला के साथ कर सकते हैं। उसके अलावा आज के टाइम में फ्रूट्स जो है अब दिखने लग गए हैं। और फ्रूट्स के साथ जहाँ पे आ, आ, ये स्पर से जो भी फ्रूट लगा होता है उसके साथ एक ग्रोथ आती है। इस ग्रोथ को भी आप कट कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे सैफलो रुक जाएगा और ये जितने भी लीव्स है इसका फू जो भी ये फूड प्रोड्यूस करेगा वो इन फ्रूट्स को जाएगा और इन फ्रूट्स को जाने से इसको इसका इसका साइज़ में इंक्रीमेंट होगा। और अभी क्योंकि ग्रो ग्रोथ पीरियड है, सेल डिवीजन चल रहा है आजकल, तो अगर आप इसको यहाँ से कट डाउन कर देते हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा इसमें सेल डिवाइड होंगे क्योंकि इसको ज़्यादा से ज़्यादा फूड मिलेगा। और जो न्यूट्रिशन ग्रोथ में प्लांट दे रहा था उसको आपने कट करके उसको बैक फ्रूट के ऊपर डाल दिया है। तो इस तरीके से आप fruit size के लिए भी अभी से इन चीज़ों को कर सकते हैं। अगर आप क्लिपिंग कर रहे हैं अभी पेड़ों में जो भी अनचाहे जितने भी टहने हैं और उनको हटा रहे हैं तो उसके साथ साथ आप ऐसे टहनों को भी हटाएँ जहाँ पे फ्रूट ऑलरेडी लगे हुए हैं, जिसकी वजह से उनमें भी साइज़ आने की साइज़ आने के चांसेस बढ़ जाते हैं। प्लांट को हमने काफ़ी बैक लिया था, काफ़ी पीछे उनको काट दिया था ब्लाइंड वुड से सॉरी ब्लाइंड आई से। तो उससे क्या होता है कि रूट शूट रेशो की वजह से अगर हम shoots को कम कर देते हैं, शूट को बैक ले आते हैं तो ग्रोथ के चांसेस बढ़ जाते हैं। लेकिन ग्रोथ के चांसेस कुछ इस तरीके से बढ़ते हैं, जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं कि इसमें मल्टीपल shoots आए हुए हैं। तो अगर आप विंटर्स तक वेट करेंगे ऐसे प्लांट का तो उसमें आप बहुत सारा न्यूट्रिशन खो देंगे और बहुत सारे चांसेस ऐसे है कि आपको बहुत सारे विंटर्स में शूट कट करने पड़ेंगे, जिसको आप अभी सिंपली टिप काटने से कर सकते हैं। जैसे यहाँ से मेरे को अगर ये टहना नहीं चाहिए, मैं चाहता हूँ कि जो सबसे स्ट्रॉन्ग है वो रहे, तो उसको छोड़ सकते हैं, और जो मेन इसमें लीडर है उसको छोड़ सकते हैं, और बाकियों को हम लोग इस तरीके से हटा सकते हैं। तो इससे मुझे जो इसकी हाइट अटेन करनी थी वो जल्दी से अटेन हो जाएगी। अभी इसमें जितने भी जितने भी मैं टिप कट कर रहा हूँ उसके अलावा भी इसमें ग्रोथ आती रहेगी। तो ये आपको कंटिन्यू मैं आपको दिखाना चाहूँगा। जैसे ये एक क्लस्टर है फ्रूट का, इसमें आप देख सकते हैं सेंटर में जो फ्रूट है वो सबसे बड़े साइज़ का है, और हमें आगे चल के सबसे ज़्यादा जो ज़रूरत होती है वो साइज़ की होती है, क्योंकि साइज़ हमारा अच्छा बिकता है मार्केट में। तो जब भी हम इस तरीके से फ्रूट को हटाएंगे तो कोशिश करेंगे कि ये जो सेंटर वाला फ्रूट है इसको किंग ब्लूम बोलते हैं, ये सबसे पहले फूलता है और सेंटर में होता है बिल्कुल, तो इसको सेव करना है और इसके अलावा साइड की टेन साइड के जितने भी फ्रूट्स हैं उनको हटा देना है। तो इस तरीके से आप हटा सकते हैं, एक भी रख सकते हैं आप, दो भी रख सकते हैं। तो मान के चलिए हम इस फ्रूट बड के ऊपर दो फ्रूट्स को रखते हैं। तो लेकिन इसके अलावा आपने एक चीज़ का और ध्यान रखना है, इसमें सबसे इम्पोर्टेंट जो चीज़ है वो है पेड़ का खुद का साइज़, या जिस टहनी से आप फ्रूट को क्लिप कर रहे हैं उसका साइज़ कितना है। तो जैसे इसमें यहाँ पे आप देख रहे होंगे कि इस पेड़ का जो साइज़ है वो कुछ ख़ास नहीं है, मुश्किल से एक इंच इसका बेस है। तो इसकी जो फ्रूट कैरिंग कैपेसिटी है, आ, मतलब इतनी जितनी इसमें लीव्स है उस हिसाब से अगर इसकी देखा जाए फ्रूट कैरिंग कैपेसिटी है वो कुछ ज़्यादा नहीं है। तो हम उस हिसाब से ही इसमें फ्रूट रखेंगे। ऐसा नहीं है कि हर एक फ्रूट बड के ऊपर एक फ्रूट रख देंगे, तो हमें कम्प्लीटली कुछ फ्रूट्स को खाली भी करना पड़ेगा। मेरे हिसाब से ये रूट स्टॉक के ऊपर लगा हुआ स्कारलेट स्पर है, इसकी ग्रोथ प्रैक्टिस वैसे भी बहुत बुरी होती है, तो जितना मैं फ्रूट इससे हटा दूंगा उतना ये ग्रोथ के ऊपर जाएगा और ऑलरेडी साल जा भी रहा है। तो सबसे इम्पोर्टेंट है कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा फ्रूट्स को हटा दूं और कम से कम इसमें सात से छः से सात फ्रूट्स मैं लूँगा इस साल, इससे ज़्यादा नहीं लूँगा, बल्कि इससे कम भी ले सकता हूँ ताकि ये ग्रोथ के ऊपर जाए। तो जब भी आप किसी और टहनी के ऊपर भी मान के चलिए, आपको मैं यहाँ पे दिखा देता हूँ, जब भी आप क्लिपिंग करते हैं, जैसे इसके ऊपर भी ये काफ़ी बड़ा प्लांट है स्कारलेट का, तो इसमें आप देख सकते हैं कि ये जो टहना है इसका साइज़ कितना है और फ्रूट कहाँ पे लगा हुआ है, ये सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। और अगर आप देख रहे हैं कि ये जो फ्रूट है ये थर्ड वुड के ऊपर टिप में लगा हुआ है, तो इसमें साइज़ आने के चांसेस कम हो जाते हैं। तो इससे जितना हम लोड हटा देंगे उतना हमें सही रहेगा। लेकिन ऑलरेडी क्योंकि फ्रूट कम लगा हुआ है तो शायद यहाँ पे थोड़ा फूड आ जाएगा, बाकी बाकी जगह पे फ्रूट नहीं लगा हुआ है। सिमिलरली इस तरफ को आप देखिए, यहाँ पे फ्रूट जो है वो काफ़ी ज़्यादा लगा हुआ है, तो यहाँ पे और हार्श हमें क्लिपिंग करनी पड़ेगी। जितना हम ज़्यादा हटाएंगे, गलती से मैंने किंग ब्लूम को ही हटा दिया है, ध्यान नहीं दिया, लेकिन कोशिश करनी है कि हम किंग को ना हटाएं, सेंटर वाले फ्रूट को ना हटाएं। और अगर किंग ब्लूम आपको नज़र नहीं आ रहा है, जैसे यहाँ पे इस केस में शायद किंग खुद ही ख़त्म हो गया था पहले ही विंटर्स में, तो आप जो सबसे पतला दिख रहा है उसको हटा दीजिए, क्योंकि उसमें सबसे कम सेल डिवीजन हुआ होगा और उसमें ज़्यादा fruit size आने के चांसेस नहीं है। तो क्लिपिंग करते हुए हमें इन चीज़ों का काफ़ी ध्यान रखना है। इन चीज़ों से साइज़ और quality अटेन हो सकती है। किंग जो है वो सेंटर का जो फ्रूट है वो कोशिश करता है कि उसके आसपास के जितने भी फ्रूट्स है वो खुद ही झड़ जाए, ऑटोमेटिकली झड़ जाए। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये पॉलिनेट हुआ हुआ है फ्रूट, और लेकिन ये इसने, क्योंकि ये किंग काफ़ी स्ट्रॉन्ग है यहाँ पे, इसने दूसरे को भी हटा दिया है। तो ये खुद ही इस तरीके से जो प्लांट के जो हार्मोन्स है वो खुद ही फ्रूट को कम कर देते हैं। लेकिन अगर किंग नहीं होता है तो जैसे यहाँ पे ये वाला एग्जांपल है, इसमें तीन फ्रूट है तो तीनों के तीनों रुके हुए हैं क्योंकि किंग खुद पहले ही हट चुका है। तो इस तरीके से हमें ध्यान रखना है कि हमारा जो सबसे हेल्दी, सबसे और ज़्यादातर जिन फ्रूट्स को कीड़ों ने खा लिया है, ऑब्वियसली आप उनको भी हटाने की कोशिश कर सकते हैं। यहाँ पे स्कारलेट का एक और टॉप ग्राफ्टेड ट्री है। तो इसमें काफ़ी टाइम से ग्राफ्ट करने के बाद कोई ग्रोथ नहीं आ रही थी और मैं चाह रहा था कि इसमें किसी तरीके से ग्रोथ आए और इसमें बहुत जल्दी हमने टिपिंग कर दी थी, बहुत जल्दी अर्ली स्टेज में ही सारे टहने जो है साइड के हटा दिए थे। तो मैं आप लोगों को रिज़ल्ट दिखाना चाहूँगा कि यहाँ पे मतलब इसने पहले फ़र्स्ट ईयर में यहाँ से यहाँ इतनी ग्रोथ ली, सेकेंड ईयर में यहाँ, थर्ड ईयर में यहाँ लिए, लेकिन अभी ऑलरेडी विद इन अ मंथ इसने कम से कम आठ से एक फुट की ग्रोथ ऑलरेडी ले ली है। तो टिपिंग के जो इम्पैक्ट्स है वो काफ़ी अर्ली आते हैं और आप देख सकते हैं कि ये भी वुड भी जो है वो स्ट्रॉन्ग होना शुरू हो गया है इसके अंदर। जस्ट वाटर नहीं है, अब काफ़ी इसमें न्यूट्रिशन इकट्ठा हो चुका है। तो इस तरीके से हम लोग अर्ली ग्रोथ लेने के लिए टिपिंग का यूज़ कर सकते हैं और इस तरीके से साइड के टहने को हटा सकते हैं।